नमस्कार पटना। पटना में ऐसा कौन सा विद्यालय है जो कि टॉप टेन में आता है और बच्चों को पढ़ाई के साथ और सारी गतिविधियों को साथ में लेके जाता है? जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं one of the most demanding school in the Patna Bihar, that is litera valley school Patna, जो कि पूरी इंडिया में एक सौ उन्नीस नंबर पे आता है और बिहार के टॉप स्कूल्स की लिस्ट में वो सिक्स नंबर पे आता है। तो let's sign in में हम देखने वाले हैं about the school, belief system, principal, address, fee, documentations क्या क्या चाहिए नामांकन के लिए, टीचर टीचर की संख्या कितनी है, P R T, P G T, T G T, सारे चीज़ें में देखने वाले हैं और लास्ट में ओपिनियन देखने वाले हैं, क्या हमारे बच्चों के लिए ये विद्यालय अच्छा रहेगा सर। तो इसकी संपूर्ण जानकारी, वीडियो लंबा होगा लेकिन डिटेल वीडियो इसमें आपको मिलने वाला है। भारत का ये पहला विद्यालय है जो कि Mount Litera chain of schools के सीरीज में पहला है। इस विद्यालय की स्थापना दो हज़ार सात में अमित प्रकाश जी के द्वारा किया गया था। इस ये बोर्ड सी बी एस ई, ये विद्यालय सी बी एस ई बोर्ड से एफिलिएटेड है और इस विद्यालय का जो एफिलिएशन नंबर है, इस विद्यालय का जो एफिलिएशन नंबर है वो है three three zero two five eight. अब आइए जानते हैं इस स्कूल का बिलीफ सिस्टम क्या है सर। बहुत सारे विद्यालय का बहुत सारा बिलीफ सिस्टम होता है, किसी एक और दो पॉइंट्स पर हम बात करेंगे कि इस ये स्कूल किस में बिलीव करता है। जो इसका बिलीफ सिस्टम निकल के आया है, जो कि इसके रिसर्च में हमें मालूम चला है, वो ये है, childrens are not just roll numbers, they are unique individuals. तो सेकंड बिलीफ सिस्टम जो हमें बहुत अच्छा लगा, एवरी चाइल्ड is talented. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो लगा, holistic development needs partnership between school and parents. सबसे इंपॉर्टेंट बात, होलिस्टिक डेवलपमेंट यानी बच्चे का संपूर्ण विकास करने के लिए सिर्फ विद्यालय ही नहीं, पेरेंट्स को भी मिलना पड़ता है और विद्यालय और स्कूल दोनों की सामंजस्य से, विद्यालय और स्कूल के तालमेल से ही बच्चों का डेवलपमेंट होता है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें निकल के आती है। करने वाले हैं एड्रेस क्या है सर, इस विद्यालय का एड्रेस क्या है जो कि आपके स्क्रीन के सामने है। इस इस विद्यालय का जो एड्रेस है वो litera valley school, Naya Tola, Bhagwat Nagar, Kumhrar, Patna. Again I repeat, इस स्कूल का जो एड्रेस है वो है आपके स्क्रीन के सामने, litera valley school, नया टोला, भगवत नगर, कुम्हरार, पटना। इस स्कूल के प्रिंसिपल कौन हैं, सबसे बड़ा सवाल जो पेरेंट्स का रहता है। इस विद्यालय के जो प्रिंसिपल हैं वो हैं Desmond Jude D'Monte. Again I repeat, Desmond Jude D'Monte. इसके बाद सबसे बड़ा चीज़ आता है फ़ी क्या है सर, इस स्कूल का फ़ी स्ट्रक्चर जो कि पेरेंट्स पूछते हैं अमूमन, सबसे इंपॉर्टेंट जो सेगमेंट हमारा रहता है वो है फ़ी स्ट्रक्चर के बारे में। तो ये रहा आपके स्क्रीन के सामने इस स्कूल का फ़ी स्ट्रक्चर। पहला, रजिस्ट्रेशन एंड प्रोस्पेक्टर का जो फ़ी है वो है पंद्रह सौ रुपया, जो कि आपको वन टाइम पे करना पड़ेगा। सेकंड, एडमिशन फीस इसका जो है, जो कि नॉन रिफंडेबल है, वो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड, यानी पचपन हज़ार रुपये इसमें एडमिशन चार्जेस आपको देने होंगे।
Annual fee जो इस विद्यालय का है वो कि वो है पंद्रह हज़ार रुपया, जो कि नॉन रिफंडेबल है। एजुकेशन फीस जो है नर्सरी से लेकर क्लास फाइव तक का वो है इक्यावन सौ रुपये, यानी five thousand one hundred rupees. और क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक जो है एडमिशन फीस है वो है five thousand three hundred rupees. Transport fees जो आपको जमा करना पड़ेगा वो भी नॉन रिफंडेबल है। Deposit at the school counter, school counter में आपको जमा करना पड़ेगा वो है पाँच हज़ार रुपये। और मंथली जो आपको वहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा वो है मंथली जो आपको वहाँ पेमेंट करना पड़ेगा वो है छब्बीस सौ रुपये। इसके बाद यहाँ पर टीचर्स की संख्या कितनी है सर, टीचर्स कौन कौन से हैं, P G T, T G T, P R T। पूरे शिक्षक की संख्या अगर देखी जाए तो पूरे टीचर की संख्या यहाँ पे एक सौ सैंतालीस है, एक सौ सैंतालीस। और हम बात करें यहाँ पे पीजीटी की तो पीजीटी की टीचर की संख्या यहाँ पे तेईस है, टीजीटी टीचर की संख्या यहाँ पे चौवन है, पीआरटी पीआरटी टीचर की संख्या यहाँ पे अड़तालीस है। उसके बाद अगर number of girls and boys toilet की बात की जाए वो कितना है sir, number of girls and boys toilet यहाँ पे दोनों सेम है बयालीस बयालीस, जो कि पेरेंट्स बहुत सारे ये भी जानना चाहते हैं, बहुत सारे पेरेंट्स पूछ नहीं पाते हैं, but through the email, through the WhatsApp we are also know about sir, please pay attention on that also. अगर बात की जाए एज, किस एज ग्रुप के बच्चों का नामांकन किन किन विद्यालय और किन किन क्लासेस में होता है उस पर अगर हम बात करें तो पहले देख लेते हैं नर्सरी का। अगर नर्सरी में नामांकन लेना चाहते हैं तो बच्चे का एज थ्री प्लस होना चाहिए, यानी इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक बच्चे का एज तीन साल से ज़्यादा होना चाहिए, कम से कम तीन साल होना चाहिए। उसके बाद हम बात करें जूनियर केजी का, जूनियर केजी का बात करें तो यहाँ पर नामांकन के लिए आपके बच्चे का एज चार साल प्लस होना चाहिए। सीनियर केजी की बात करें तो यहाँ आपके बच्चे का एज पाँच साल प्लस चाहिए। और क्लास वन की बात करें तो यहाँ पे सिक्स ईयर चाहिए, यानी छः साल उम्र होना चाहिए आपके बच्चे का इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक। इसके बाद डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या चाहिए सर, एडमिशन की अगर बात किया डॉक्यूमेंटेशन के बहुत सारे फेरिस्त है और उसके ऊपर हमारा बहुत सारा वीडियो है, लेकिन अगेन इस स्कूल का हम बात करें तो यहाँ पे मांगा जा रहा है attested copy of the D O B, आपके डी ओ बी अटेस्टेड होना चाहिए by the principal of the previous school. उसके बाद यहाँ पे प्रीवियस ईयर रिपोर्ट कार्ड मांगा जा रहा है आपके बच्चे का। उसके बाद एस एल सी मांगा जा रहा है, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट्स। ये यहाँ पर नहीं बताया गया है कि ये एल के जी के लिए है, नर्सरी के लिए है, प्रिपरेटरी के लिए है या क्या है, लेकिन सब चीज़ें यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन में लिखी गई हैं, तो ये सब चीज़ें आपके पास चाहिए। ऐसे अमूमन आजकल बहुत सारी चीज़ें मांगी जाती हैं D O B Patna municipal corporation से। If you have then immunization card of the kids, blood group, family photograph, family photograph में पापा मम्मी और बच्चे का मांगा जाता है। उसके बाद photo of the kids, kids का बच्चे का बच्चे का फोटो मांगा जाता है। ये सब चीज़ें डॉक्यूमेंटेशन में, और एड्रेस प्रूफ मांगा जाता है। इनकम सर्टिफिकेट बहुत सारे स्कूल्स मांगते हैं, मेडिकल सर्टिफिकेट बहुत सारे स्कूल्स मांगते हैं। तो डॉक्यूमेंटेशन से अगर देखना है आपको कि क्या है सर, कौन कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंटेशंस होने चाहिए चाहिए या होने ही चाहिए नामांकन के लिए, तो उसके लिए हमारा ये आई बटन पर जाके आप देख सकते हैं। उसके बाद ओपिनियन, सबसे बड़ा सवाल होता है ओपिनियन क्या है सर, आपका ओपिनियन क्या है। मेरे ओपिनियन से पटना की टॉप लिस्ट में आता है, ये टॉप सिक्स में आता है, पूरे इंडिया में एक सौ उन्नीस नंबर पे आता है। तो कोई भी लिस्ट तैयार होने से पहले बहुत सारा रिसर्च होता है और उसके बाद ही इन स्कूलों की रैंकिंग की जाती है। तो अगर बात की जाए if you have this type of facilities, if you need the overall development of the kids, not only education जो कि आजकल समय का डिमांड भी है, then this school is best for you. You can go and take it out the admissions. यहाँ पे एग्जामिनेशन क्रैक करना पड़ेगा आपको, and if you want to get Uh, how to crack the examinations question, asking the examination and so many questions, then you can, you can enroll in our batches by simply dialing the number that is nine four seven two one six three two zero six. Bihar के बहुत सारे बच्चे हमारे कोर्सेज में इनरोल हैं and they are preparing for the D P S Delhi Public School Patna, Sant Michael's High School, Loyola High School, top five school of Patna Bihar. What are you waiting for? Please enroll and be in the Patna top school, क्योंकि टाइम बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड हो चुका है। मैक्सिमम स्कूल की वैकेंसी नवंबर, दिसंबर, जैन में आ जाती है। तीन महीने में लगभग सारे विद्यालय अपनी vacancies back to back out करते रहते हैं। So what are you waiting for? Please subscribe for this type of information and share our channel to the needy one, because एक इंफॉर्मेशन के ना होने के कारण बहुत सारे बच्चों का नामांकन हो ही नहीं पाता है। Let's sign out. जय हिंद, जय भारत।